Welcome to our channel GYAN LO। आज हम करेंगे मेटलर्जी का जो लास्ट पॉइंट है वो है purification और Refining Of Metals. देखिए ये लास्ट पॉइंट होता है। देखिए जो मेटल होते हैं उन्हें हम ऑब्टेन करते हैं किसी भी अलग अलग मेथड से, यानी कि इम्प्योर मेटल, इम्प्योर मेटल से इम्प्योरिटीज़ को सेपरेट करते हैं और मेटल को सेपरेट करते हैं, यानी बहुत सारे मेथड्स होते हैं। अब देखिए जो इम्प्योर मेटल होता है वो क्या होता है, उसे हम कर्ड मेटल बोलते हैं। कौन सा metal? Curd metal. Impure metal को हम कर्ड मेटल बोलते हैं। और वो प्रोसेस जिसमें हम कर्ड मेटल को प्योरीफाई करते हैं, इसमें वो प्रोसेस जिसमें इसकी हम purification करते हैं, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं रिफाइनिंग। जब कर्ड मेटल की purification, कर्ड मेटल क्या होता है कि जो इम्प्योर मेटल होता है उसे कर्ड मेटल बोलते हैं। मेटल ऑब्टेन, जैसे कि हमने पहले मेथड्स किए हैं, हमने जो पहले इसके थ्री मेथड्स किए हैं अलग अलग फॉर्मेशन में, roasting, calcination, froth flotation process, magnetic separation, बहुत सारे मेथड्स किए हैं। क्रशिंग और ग्राइंडिंग ओर्स किया था, concentration of ores, enrichment of ores किया था, एक्सट्रैक्शन ऑफ मेटल किया था। इन सब प्रोसेस के बाद जो मेटल निकलता है उस मेटल को हम कर्ड मेटल बोलते हैं। और इस कर्ड मेटल्स को जब प्योरीफाई करते हैं तो उस प्रोसेस को हम रिफाइनिंग बोलते हैं। तो ये जो डिपेंड करता है, जो रिफाइनिंग होती है मेटल की, ये डिपेंड करती है मेटल के नेचर पे कि मेटल का नेचर कौन सा है। तो इसी वजह से अलग अलग प्रोसेसेस में किए जाते हैं। सबसे पहला प्रोसेस होता है लिक्वेशन। लिक्वेशन क्या होता है? इस मेथड में मेटल को रिफाइन करते हैं, ठीक है, जिसका लो मेल्टिंग पॉइंट होता है, वो मेटल लो मेल्टिंग पॉइंट, वो मेटल जिनका मेल्टिंग पॉइंट लो होता है उनके लिए लिक्वेशन मेथड का यूज़ किया जाता है। अब इसमें क्या होता है, ये इसी पे बेस्ड होता है कि वो मेटल जो हमारे पास कोई आ, हमारे पास कर्ड मेटल है, क्रूड मेटल है, अब इसकी हमने इसका लो मेल्टिंग पॉइंट है, तो ये किस प्रिंसिपल पे, पे बेस्ड होगा कि वो मेटल जिसका लो मेल्टिंग पॉइंट होगा वो जल्दी से फ्यूज़ हो जाएगा, ईजिली क्या हो जाएगा, फ्यूजेबल होगा, मीन्स टू से जल्दी से मेल्ट हो जाएगा। जबकि जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं वो ईजिली फ्यूज़ नहीं होती, इम्प्योरिटीज़ ईजिली फ्यूज़ नहीं होती, जिस वजह से जो इम्प्योर मेटल होता है उसे एक स्लोपिंग हर्थ फर्नेस में रखा जाता है। कौन सा फर्नेस होता है? स्लोपिंग हर्थ फर्नेस में रखा जाता है। इसको हम हीट करते हैं इनर्ट एटमॉस्फेयर में, कार्बन मोनोऑक्साइड के इनर्ट एटमॉस्फेयर में से हीट करते हैं इस हर्थ को, और इसमें टेम्परेचर को मेंटेन रखा जाता है कि इतना टेम्परेचर रखा जाता है कि उसमें जो मेटल है सिर्फ वो ही मेल्ट हो, इम्प्योरिटीज़ मेल्ट ना हो, इतने टेम्परेचर को मेंटेन रखा जाता है, जिससे क्या होता है कि मेटल मेल्ट हो जाता है और मेल्ट होके फ्लो होने लग जाता है और फ्लो डाउन हो जाता है और बॉटम में स्लोपिंग हर्थ में स्लोपिंग हर्थ में इकट्ठा हो जाता है। और जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, जो कि जिनका मेल्टिंग पॉइंट ज़्यादा होता है, वो पीछे ही रह जाते हैं, हर्थ में पीछे रह जाती हैं और जो मेल्ट हो जाता है मेटल वो डाउनवर्ड डायरेक्शन में आ जाता है, जिससे हम प्योर मेटल को कलेक्ट कर लेते हैं। तो ये फर्स्ट मेथड है। सेकंड मेथड होता है इसका डिस्टिलेशन। इस मेथड में क्या होता है कि जो वोलाटाइल मेटल मेटल्स होता है, किसके लिए होता है ये? वोलाटाइल मेटल्स के लिए इस मेथड का यूज़ किया जाता है। यानी कि वो मेटल जो वोलाटाइल हो सकता है, यानी कि उड़ सकता है, इवेपोरेट हो सकता है। अब कौन सा वोलाटाइल मेटल होते हैं, जैसे कि मरकरी, एच जी और जिंक, इनके लिए जो है डिस्टिलेशन प्रोसेस का यूज़ किया जाता है। इसमें क्या होता है कि जो इम्प्योर मेटल होता है उसे हीट किया जाता है, इसे एक वेसल में, जो एक वेसल में स्ट्रॉन्गली हीट किया जाता है और इस प्रोसेस के लिए जो वेसल का यूज़ किया जाता है इसे रिटॉर्ट बोला जाता है। अब जो प्योर मेटल होता है वो क्या होता है, वेपर्स में कन्वर्ट हो जाता है। देखिए जो प्योर मेटल होगा वो क्या होगा, उसके वेपर्स बन जाएंगे, वेपर्स में कन्वर्ट होके फिर उसे हम कंडेंस कर लेंगे और कंडेंस करके उसको जब उस वो कंडेंस्ड हो जाता है तो उसे सेपरेट कर लेते हैं, उसे रिसीव कर लेते हैं, जिससे हमारे पास प्योर मेटल मिलता है। प्योर प्योर मेटल क्यों होता है, क्योंकि जो मेटल जो कर्ड मेटल होता है उसमें से जो प्योर मेटल होता है वो प्योर मेटल वेपर्स में कन्वर्ट होगा, वेपर्स उसे हम कंडेंस कर लेंगे, हमारे पास प्योर मेटल आ जाएगा। लेकिन जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, इम्प्योरिटीज़ नॉन वोलेटाइल होती हैं, जो कि वोलेटाइल नहीं होती, वेपोरेट नहीं होती, तो वो रिटॉर्ट में ही रह जाती हैं। ये होता है डिस्टिलेशन मेथड। थर्ड मेथड होता है ऑक्सीडेशन मेथड। ऑक्सीडेशन मेथड क्या होता है कि वो मेथड जिसमें हम मेटल को रिफाइन करते हैं, जिसमें जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं उनमें बहुत ज़्यादा टेंडेंसी होती है ऑक्सीडाइज होने की। किसमें? जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, इम्प्योरिटीज़ में ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी होती है। किसमें? इम्प्योरिटीज़ में ऑक्सीडाइज होने की टेंडेंसी होती है, मेटल में नहीं होती। उसके लिए ऑक्सीडेशन मेथड का यूज़ किया जाता है। अब जो इम्प्योर मोल्टन मेटल, इसमें क्या लिया, लिया जाता है? इम्प्योर मोल्टन मेटल लिया जाता है और इस मेटल में से एयर को पास कराया जाता है। जो ऑक्सीजन होती है, एयर में जो ऑक्सीजन होती है वो ऑक्सीडाइज कर देती है। ऑक्सीजन ऑक्सीडाइज करती है किसको? इम्प्यूरिटीज़ को। इम्प्यूरिटीज़ को वो ऑक्सीडाइज कर देगी और उन्हें रिमूव कर देगी। जैसे कि अगर हम बात करें इम्प्योर आयरन की, इम्प्योर आयरन में पिग आयरन हो सकता है, कास्ट आयरन हो सकता है। इसको हम ऑक्सीडेशन रिफाइनिंग मेथड से सेपरेट करते हैं। अब पिग आयरन की बात करते हैं। पिग आयरन में कौन-कौन सी इम्प्योरिटीज़ होती हैं? पिग आयरन में कार्बन की इम्प्योरिटी होती है, सल्फर की इम्प्योरिटी होती है, फॉस्फोरस की इम्प्योरिटीज़ होती है, सिलिकॉन की इम्प्योरिटीज़ होती हैं, मैंगनीज़ की इम्प्योरिटीज़ होती हैं। और जब अब ये सारी इम्प्योरिटीज़ में जब इसको ब्लास्ट किया जाता है एयर में, एयर ब्लो करवाई जाती है मोल्टन पिग आयरन में से, तो ये जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं ऑक्सीजन के साथ कंबाइन हो जाती हैं। ऑक्सीजन के साथ मिलके कार्बन सी ओ टू बना लेता है, सल्फर एस ओ टू बना देता है, phosphorus P two O, P two O five बना लेता है, तो एस सिलिकॉन एस आई ओ टू बना लेता है। तो ये जो इम्प्योरिटीज़ हैं ये गैसेस की फॉर्म में रिमूव हो जाती हैं, जिससे हमारे पास आ, सिर्फ मेटल ही सेपरेट होता है। अब अगर हम नेक्स्ट देखते हैं, देखिए अगर सिल्वर मेटल की बात करें, सिल्वर यानी कि चांदी। अब सिल्वर को भी हम रिफाइनिंग करते हैं। इम्प्योर सिल्वर मेटल होता है, उसे हम एक बोट शेप डिश में रखते हैं। एक बोट शेप की डिश होती है। अब ये जो डिश होती है, इस डिश को क्यूपेल्स कहा जाता है, क्यूपेल्स कहा जाता है, C U P E L S. अब ये क्यूपेल्स को हम हीट करते हैं फर्नेस में, ब्लास्ट एयर ब्लो इसमें करते हैं। तो जो इम्प्योरिटीज़ होती हैं, सिल्वर में कौन सी इम्प्योरिटीज़ होती हैं? लेड की इम्प्योरिटीज़ होती हैं। ये क्या हो जाती हैं? ऑक्सीडाइज्ड हो जाती हैं।
और जो लेड है यानी कि ऑक्सीडाइज होके लेड क्या, लेड पीबी होता है, पीबी ऑक्सीडाइज होके लेड ऑक्साइड बना लेते हैं। और फिर सिल्वर, सिल्वर हमारे पास सिल्वर जो क्या प्योर सिल्वर जो है वो बचता है। तो ये ऑक्सीडेशन मेथड होता है। नेक्स्ट जो मेथड होता है वो हमारे होता है इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग। देखिए इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग में पर्टिकुलर प्रोसेस होता है एनोड कैथोड को लेकर, ये हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे इलेक्ट्रोलाइटिक रिफाइनिंग में। अब इस मेथड में हम बैटरी का यूज़ करते हैं, एक कैथोड होता है, एनोड होता है, तो ये पर्टिकुलर प्रोसेस हम अपने नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे, इसका पूरा प्रोसेस। तो ये जो होती हैं ये होती हैं हमारे मेथड जो purification refining of method method होते हैं मेटलर्जी के, जिसमें हम लिक्विफिकेशन, डिस्टिलेशन और इसके अलावा हमने इसमें किया था ऑक्सीडेशन मेथड। ये तीन मेथड्स किए हैं, फोर्थ मेथड हम नेक्स्ट टॉपिक में करेंगे। तो थैंक यू वीडियो देखने के लिए, और ज़्यादा अपडेटिंग वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल GYAN LO पर हमें सब्सक्राइब कर सकते हैं।